प्यारे विद्यार्थियों, आज हमारे मध्य हमारे ही विद्यालय के वाणिज्य के प्रवक्ता श्री संतोष कुमार दीक्षित आज हमारी कक्षा के मुख्य अतिथि के रूप में आए हैं और गोस्वामी महाकवि तुलसीदास पर बिंदु के रूप में बताने के लिए आपको आशीर्वाद के रूप में मैंने इन्हें आमंत्रित किया है। और एक ऐसे बेहड़ साहित्यकार जो इनके अंदर, इनके भीतर एक मेधा छुपी हुई है, वो मेधा जो है वो मैंने देखी और मुझे बहुत प्रसन्नता हुई, मैं बहुत प्रफुल्लित हुआ। और प्रफ, तो मैंने मेरे मेरे मनोमस्तिष्क में ये विचार आया कि ऐसे आ, महान मूर्धन्य को, साहित्यकार को मैं बड़े आदर के साथ आमंत्रित करूं और इन्हें आ, गोस्वामी तुलसीदास पर चर्चा करने के लिए मैं इन्हें आ, इस आपके सामने आपके मुखारविंद के से, आपके मुखारविंद से हमारे विद्यार्थी और हम लाभान्वित होंगे <clears throat> कि तुलसी तुलसी सब कहे, तुलसी वन की घास, भई कृपा रघुनाथ की, हो गए तुलसीदास। मैं माननीय श्री दीक्षित साहब को आमंत्रित करता हूं कि वे आएं और माइक सर, सर को।
रसिक जी बहुत बहुत धन्यवाद। आपने बारहवीं क्लास बारहवीं क्लास के लिए साहित्य के क्षेत्र में जो कार्य कर रहे हैं बहुत ही सराहनीय कार्य है। इन बच्चों का परम सौभाग्य है कि साहित्य के ऐसे व्यक्ति आपको हिंदी का व्याख्या, हिंदी की व्याख्या कर रहे हैं, हिंदी के व्याख्याता के रूप में हैं, जो आकाशवाणी से कविता का पाठ और कविता का प्रसारण करते हैं। बहुत ही सरस्वती की इनके ऊपर असीम कृपा है, ये ज्ञान से ओतप्रोत हैं और बच्चे बिल्कुल एकाग्रचित होकर इनकी प्रतिभा का लाभ लें। जैसा मेरे बारे में बताया, मैं तो कॉमर्स का स्टूडेंट हूँ, कॉमर्स के बच्चों को पढ़ाता हूँ। साहित्य की बात क्या करूँ, आपके सामने तो एक सूर्य की तरह से चमकने वाले व्यक्ति हैं, मैं तो एक दीपक की तरह से टिमटिमाता हुआ हूँ। फिर भी बढ़ जाइए सर, बढ़ जाइए।
नहीं नहीं, ठीक है, ठीक है।
तुलसीदास जी की जहाँ तक बात की जाए, मैं सीधा प्रसंग पर आता हूँ। तुलसीदास जी बड़े ही साधारण व्यक्तित्व के व्यक्ति थे, लेकिन जब उनको पत्नी की फटकार मिली तो पत्नी की फटकार पाकर रामचंद्र जी की भक्ति में लीन हो गए और उस भक्ति का परिणाम यह हुआ कि राम जी की ऐसी कृपा हुई कि ये तुलसी दास बन गए। अभी सर ने बताया कि वो तुलसी तो घस बन की घास होती है, लेकिन जब कृपा हुई तो वो तुलसी से तुलसीदास बन गए। बच्चों, अधिक समय नहीं लूँगा, तुलसीदास जी के बारे में बता रहा हूँ कि तुलसीदास जी का जन्म बांदा डिस्ट्रिक्ट में राजापुर गांव में एक बड़े ही गरीब ब्राह्मण परिवार में हुआ था और इनकी शादी समय से पहले हो गई थी, मतलब जल्दी हो गई थी। पत्नी के दुत्कार को सुनकर ये राम की भक्ति में चले गए। जब ये अपनी ससुराल, जब इनकी पत्नी अपने ससुराल चली, अपने मैके चली गई थी, तो उसके प्रेम में मोहित होकर ये अपने अपने ससुराल चले गए अपनी पत्नी से मिलने के लिए। और रात में सांप लटक रहा था, उसको पकड़कर उसको रस्सी समझकर ये वहाँ उतर गए। तो इनकी पत्नी ने इनको एक फटकार लगाया कि प्रभु जी, जितना प्रीत आप मुझसे करते हैं, अगर इतना ही प्रीत आप राम जी से करते, अपने इष्ट देवता से करते, तो आपकी भक, आपकी, आपका जीवन सफल हो जाता, आपकी भक्ति कामयाब हो जाती। बस वहीं से उन्होंने त्याग दिया, घर परिवार त्याग दिया और वो परिवार त्याग करने के बाद राम जी की भक्ति में लग गए, हनुमान जी की भक्ति में लग गए। कहा जाता है कि सबसे पहले उनको हनुमान जी की कृपा हुई। पहले उन्होंने हनुमान चालीसा लिखा। हनुमान चालीसा लिखने के बाद हनुमान चालीसा लिखा उन्होंने गंगा जी के किनारे वाराणसी नगरी में बैठकर। तो राम, इसके बाद जब उनको हनुमान चालीसा लिखते लिखते कहते हैं, हमारे पास कोई साक्ष्य नहीं, लेकिन किंवदंती ऐसी है कि साक्षात उनको हनुमान जी ने दर्शन दिया और हनुमान जी की कृपा से ही रामचरितमानस जैसा एक विशाल महाकाव्य, रामचरितमानस जैसा विशाल महाकाव्य की रचना करना कोई आसान कार्य नहीं है बच्चों। और रामचरितमानस में आप लोग देखेंगे दोहा, सोरठा और छंद, कवित और सवैया, डेढ़ा, मतलब बहुत सारी चीज़ों का प्रयोग करके इन्होंने रामचरितमानस की रचना की। रामचरितमानस से हटकर इन्होंने कवितावली, गीतावली, दोहावली, विनय पत्रिका इत्यादि पुस्तकें भी लिखा इन्होंने और बहुत सुंदर वर्णन किया। रामचरितमानस एक ऐसा महाकाव्य है जिसमें हमारे परिवार से लेकर, हमारे व्यक्तित्व से लेकर, हमारे समाज का, हमारे समाज का ऐतिहासिक ज्ञान, हमारे समाज का सामाजिक ज्ञान, बड़े छोटों का क्या सम्मान करना है, कैसे लिहाज करना है, वो बखूबी वर्णन किया गया है। गीतावली प्रस्तुत कर दूं सर?
जी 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 जी।
गीतावली में तुलसीदास जी ने लिखा है, बड़ा मार्मिक वर्णन है जो रसिक जी मेरे से सुने थे, जिसके लिए आप जिसके साम मुझे जिसके लिए बुलाया है।
सुनिएगा मैं बहुत प्रमुख हुआ
माँ कौशल्या अपने बच्चों को याद कर रही हैं और राम लक्ष्मण राम लक्ष्मण और सीता जी वन को जा चुके हैं और एक दिन ऐसे ही जैसे आज का मौसम है, सावन भादों का मौसम है, बादल गरज रहे थे, बादल बरस रहे थे। देखिए हमारा गला रुद्ध हो रहा है, इस समय बात नहीं निकल पा रही है, क्योंकि अब यहाँ माँ के आँखों से हमें देखना होगा, माँ की करुणा भरे हृदय से हमें देखना होगा कि कौशल्या माँ उस राम के लिए सोचकर व्याकुल हो गई जो राम एक राजकुमार थे, जिनके लिए जिनके लिए ऐसो आराम, तमाम सुख सुविधाएं थीं और वो वन को जा चुके थे। और वन को जाते समय जो दृश्य था वही दृश्य माँ कौशल्या की आंखों में आया और उनका हृदय द्रवित हो उठा। दुख में उन्होंने जो वर्णन कहा तुलसीदास जी के शब्दों में, मैं आपके सामने उसको प्रस्तुत कर रहा हूँ। रसिक जी का यही निवेदन है कि उसको प्रस्तुत किया जाए बच्चों के सामने।
जी जी, मेरे मुख की बात आपने छीन ली।
जी।
जी।
मोहे रघुबर की सुधि आई, रघुबर की सुधि आई। सुधि माने होता है याद करना। आगे आगे राम चलत हैं, आगे आगे राम चलत हैं, पीछे लक्ष्मण भाई, पीछे लक्ष्मण भाई। उनके बीच में चलत जानकी, उनके बीच में चलत जानकी, विपदा कहीं नहीं जाई। मोहे रघुबर की सुधिया। याद आ रही है, कैसे तड़प रही है। अब उनको राम की एक एक चीज, लक्ष्मण की एक एक चीज याद आ रही है, सीता की एक एक चीज याद आ रही है। राम बिना मोरी सुनी अयोध्या, राम बिना सुनी अयोध्या, लक्ष्मण बिन ठकुराई, लक्ष्मण बिन ठकुराई।
मोरी
सीता बिना मोरी सुनी रसोईया, सीता बिना मोरी सुनी रसोईया, के हो भोजन बनाई, मोहे रघुबर की सुधियाई। अगली पंक्ति बहुत ही बेजोड़ है। सावन गरजे भादों बरसे, सावन गरजे भादों बरसे, पवन चले पुरवाई। कौन वृक्ष तर भीजत होई है, कौन वृक्ष तर भीजत हुई है, राम लखन दोनों भाई, मोहे रघुबर की सुधियाई, रघुबर की सुधियाई। माँ का हृदय बच्चों के प्रेम के लिए। अब इसी तरह सोचिए कि कितना सोच रहे हैं कि हमारे घर में राजपाट है, सिंहासन है, उनका सिंहासन, उनकी पलंग, उनकी ध, उनके धनुष बाण सब सोने हैं, और राम जी कहाँ भीग रहे हैं? किसी जंगल में। आज जैसा ही परिदृश्य था कि घटाएं सावन बरस रहा है, घटाएं गरज रही हैं, और फिर भी एक राजकुमार वन में दर दर की ठोकर खा रहा है, उसकी माँ पर क्या बीतेगी। जैसे मान लीजिए
प्यारे विद्यार्थियों, अभी आपने माननीय माननीय श्री संतोष दीक्षित जी से आपने उनके मुखारबिंद से महाकवि गोस्वामी तुलसीदास के जीवन परिचय पर बिंदु के रूप में व्याख्या सुनी और आपको आशीर्वाद के रूप में उन्होंने एक गीतावली से गीत सुनाया, मार्मिक गीत सुनाया और मुझे बहुत अच्छा लगा। आप लोगों के को भी अच्छा लगा होगा। मैं उन्हें भूरी भूरी हृदय से बधाई देता हूँ, धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ। मेरे एक आमंत्रण पर आप आए इस अवसर पर और हमारे विद्यार्थियों को अपने ज्ञान से लाभान्वित किया। तो प्यारे विद्यार्थियों, <clears throat> तुलसीदास जी के बारे में आपको बताया सर ने। <clears throat> इनका जो जीवन काल है बेटा, लिखिएगा जीवन काल 1532 से 1623 इनका, हाँ, इनका जीवन काल है 1532 से 1623, हाँ 1623। तो बच्चों, जैसा कि सर ने आपको बताया कि इनका जो जन्म हुआ बांदा जिले के राजापुर नामक गांव में एक ब्राह्मण थे, बेटे प्लीज, एक ब्राह्मण थे और वो गरीब ब्राह्मण थे, निर्धन ब्राह्मण थे। उनका नाम था आत्माराम दुबे। उनका नाम क्या था? आत्माराम दुबे। और आत्माराम दुबे जी की पत्नी का नाम था हुलसी, हुलसी, श्रीमती हुलसी। तो हुलसी और आत्माराम दुबे जी के घर में एक ऐसे चमत्कारी और अद्भुत बालक का अवतार हुआ जिसने जन्म लेते ही राम राम कहा, जिसने जन्म लेते ही राम राम कहा और राम, इसका नाम बचपन का राम बोला पड़ गया, राम बोला पड़ गया। और चूँकि अभुक्त मूल नक्षत्र में जन्म लेने के कारण जो है आ, इस बच्चे को अभागा समझा गया कि भाई ये बच्चा राक्षस है। इन, इनके बत्तीसों दांत थे बेटा, जन्म लेते ही इनके बत्तीसों दांत थे, इसलिए जी तुलसीदास का जन्म को जन्म लेते ही इनके बत्तीसों दांत थे और इन्होंने राम राम कहना शुरू कर दिया। तो जब इनका परित्याग हो, घर वालों ने, घर वाले कैसे त्याग करेंगे, ऐसा कहा जाता है कि, कि, कि त्याग कर दिया। कोई माता पिता अपने बच्चे को त्याग देगा, जन्म लेते ही त्याग देगा? नहीं त्यागेगा। लेकिन ऐसा कहा जाता है कि जो है उनका त्याग, एक उनके जन्म जन्म स्थान के विषय में एक मतांतर है, कई मत, कई मतांतर है। एक कुछ लोग कहते हैं, कुछ विद्वान कहते हैं कि एटा के पास एक गांव है सोरो, एटा के पास एक गांव है, तो सोरो गांव में उनका जन्म हुआ था, ऐसा लोग बताते हैं। लेकिन प्रमाण जो वास्तविक जो मूल प्रमाण है, बांदा वो जो आज चित्रकूट जिला बन गया है, जहां उनका जन्म हुआ था वो चित्रकूट जिला है, जहां बहुत बड़ा विश्व दिव्यांग विश्वविद्यालय है, जिनका जिनकी मैंने चर्चा की, श्री राम भद्राचार्य, ठीक है, श्री राम भद्राचार्य उसके आजीवन कुलाधिपति हैं। तो ऐसा विश्व विश्व विकलांग विश्वविद्यालय है जो है, विकलांग विश्वविद्यालय या दिव्यांग विश्वविद्यालय वहाँ उन स्थापित है। तो वहाँ पर आ, उसी चित्रकूट के पास राजापुर नामक गांव है, वहीं उनका जन्म हुआ। बेटा उनके जो गुरु थे वो आ, स्वामी नरहरिदास थे। उनके गुरु का नाम था स्वामी नरहरिदास। तो विवाह वैवाहिक बात तो बता दी थी सर ने कि उनका जो विवाह हुआ और आ, और बाबा हाँ बाबा नरहरि दास उनका नाम, उनके गुरु का नाम था। और रत्नावली से विवाह हुआ चूँकि उनका तुलसीदास का, जैसा कि प्रेमासक्ति के कारण वो बहुत प्रेम करते थे अपनी पत्नी से। हर एक व्यक्ति अपनी पत्नी से प्रेम करता है। हर एक जो है लड़के, हर एक जो है आ, आ, हर एक जो है व्यक्ति अपनी महिला मित्र से प्यार करता है। हाँ तो उन्होंने उन्होंने प्यार कर लिया तो कौन सा अपराध कर लिया। लेकिन जो है अब पत्नी नहीं कई कल लोग कहते हैं कि भाई महिलाएं बहुत जो है द्रवित होती हैं, लेकिन पुरुषों से अधिक महिलाएं कठोर होती हैं। हाँ अब भाई वो आए उससे मिलने के लिए तो उन्होंने कहा जिस हाड़ मांस से आप प्यार करते हो तो आप इस हाड़ मांस को छोड़ करके आप प्रभु से लगन लगाते तो कितना बढ़िया होता, आपका आपको मोक्ष मिल जाता। बताओ इतनी जवानी में कोई हमसे कह दे कि भाई भजन भाव करो तो मुझसे कैसे होगा। तो तुलसी को कह दिया तो उनको वैराग्य जागृत हो गया, ऐसी कृपा हुई। और उनके गुरु जो है बाद में उनको उनके गुरु अब, अब अपना गुरु शिव को मान लिया। बाबा हरि नरहरिदास तो आध्यात्मिक गुरु थे, लेकिन उन, उन्होंने अपना अपने मन का गुरु भगवान शिव को मान लिया। तो उन्होंने कहा कि बंदो गुरु पद कंज कृपा सिंधु नर रूप हरि महामोह तम पुंज जासु बचन रवि कर निकर। उस जिसके वचन जो है रविकर निकर, रविकर मतलब कहते हैं सूर्य के, सूर्य के किरणों के समान हैं, ऐसे उनके वचन, ऐसे अपने गुरु भगवान शिव की मैं वंदना करता हूँ। तो इस प्रकार से वो उन्होंने भगवान शिव की वंदना करके हनुमान चालीसा में भी कहते हैं कि हो ही सिद्ध जो यह पढ़े हनुमान चालीसा हो ही सिद्ध साखी गौरीशा। गौरीश किस कौन है? भगवान शिव। भगवान शिव को कहा कि हमारे हनुमान चालीसा के जो साक्षी हैं वो जो है भगवान शिव ही हैं, हमारे गुरु भगवान शिव ही हैं। तो इस प्रकार से विद्यार्थियों तो भग तुलसी तुलसी महाकवि गोस्वामी तुलसीदास ने जो हाँ महाकवि गोस्वामी तुल तुलसीदास ने जो रचनाएं की वो दो जगह तीन जगह रह करके, एक तो काशी, दूसरा अयोध्या और तीसरा चित्रकूट।
तो तीन जगह इनका निवास स्थान था। तो तीनों जगह रह करके और अनेक काव्य कृतियों की रचना की, अयोध्या में रह करके रामचरितमानस की रचना की। और कहते हैं कि जहाँ बनारस में बनारस में तो बच्चे बनारस में तुलसी ये अलसी घाट पर रहते थे। अलसी घाट पर एक बाएं साइड में पेड़ है, पीपल का पेड़ है। पीपल के पेड़ के ऊपर ब्रह्म राक्षस रहा करता था। पीपल के पेड़ के ऊपर ब्रह्म राक्षस रहा करता था। और जब जब जैसे ही रामचरितमानस की रचना शुरू की उन्होंने तो और हनुमान जी की रचना शुरू की हनुमान चालीसा, तो उस ब्रह्म राक्षस को उस पीपल के पेड़ को छोड़ करके भागना पड़ा, भागना पड़ा। तो अब अब हनुमान जी से भेंट हुई। हनुमान जी से भेंट होने के बाद उन्होंने कहा राम जी से कैसे भेंट होगी? तो राम जी हन, तो उन्होंने कहा कि तुलसी में, ये चित्रकूट में भेंट हुई बेटा। हनुमान जी की भेंट जो है तुलसीदास से चित्रकूट में हो, हुई। कल या परसों शायद तुलसी जयंती भी है, कल या परसों है तुलसी जयंती। तो तुलसी आ, की भेंट हुई तो उन्होंने कहा कैसे पहचानेंगे? तो उन्होंने कहा कि मैं तोता बन करके अब बोलूँगा कि आ, जो कुछ भी बोलूँगा फिर पहचान लेना। तो उन्होंने कहा कि चित्रकूट की घाट पर भई संतन की भीड़, तुलसीदास चंदन घिसे तिलक लेत रघुवीर। ऐसा उन्होंने कहा। तो उनके चरणों में तुलसीदास राम के चरणों में दंडवत गिर पड़े। हे प्रभु, आप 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 कहाँ हैं? आपको, आपके दर्शन के लिए मैं व्याकुल था। तो इस प्रकार से बच्चों तुलसी तुलसी का जन्म हुआ और तुलसी जो है वैराग्य वैराग्य लेकर के उन्होंने अपना जीवन यापन भगवान के भगवान के प्रति समर्पित हो गए। और कहते हैं कि तुलसी तुलसी की भेंट सूर से भी हुई थी, पीछे सूर से भी हुई थी। तो सूर से मिल करके, सूर से महाकवि सूर से प्रेरित होकर के उन्होंने कृष्ण गीतावली की रचना की, कृष्ण गीतावली की रचना की। बराबर जो है समन्वयवादी धारा चल रही है बेटा। देखो कैसे कृष्ण भक्ति शाखा और राम भक्ति शाखा और बराबर बराबर धारा चलती जा रही है, समन्वय पैरेलल धारा चलती जा रही है। राम तो राम शाखा के कवियों ने राम की वंदना की, राम की स्तुति की और कृष्ण के कावा के, के कृष्ण शाखा के कवियों ने कृष्ण की स्तुति की। तो इस प्रकार से दोनों की धारा चलती जा रही है, अजस्र धारा फूट पड़ती है। तो बेटा और बाद में कहते हैं कि सावन श्रावण मास में ही उनकी मृत्यु हो गई। सन ए, सन तो सोलह सौ सन सोलह सौ तेईस में, सन सोलह सौ तेईस में अर्थात संवत विक्रमी संवत सोलह सौ अस्सी, विक्रमी संवत जो है सोलह सौ अस्सी में अस्सी घाट पर ही उनकी मृत्यु हो गई। तो कह कहते हैं कि श्राव कि श्रावण शुक्ला ए, ए, ये क्या है कि श्रावण शुक्ला सप्तमी तुलसी तजो शरीर, ऐसे आ, अस्सी शा भूल रहा है, दोहा भूल रहा है मुझे। श्रावण शुक्ला तुलसी तजो शरीर, श्रावण शुक्ला सप सप्तमी, तुलसी सप्तमी के दिन जो है तुलसी ने अपना शरीर असी गंग के तीर, श्रावण शुक्ला सप्त संबत सोलह सौ अस्सी, हाँ संबत सोलह सौ अस्सी असी गंग के तीर। देखो याद आ गई बात, संबत सोलह सौ अस्सी असी गंग के तीर, श्रावण शुक्ला सप्तमी तुलसी तजो शरीर। तुलसी ने अपने शरीर का महाविसर्जन कर दिया। और उनकी जो कृतियां हैं आपको सर ने बता दी। पहली कृति है रामचरितमानस महाकाव्य। कौन सी है कृति? रामचरितमानस महाकाव्य, जिसमें सात प्रबंध हैं बेटा, सात प्रबंध है, सात सप्त प्रबंध सुभग सोपाना, सात प्रबंध हैं, सुभग सोपान हैं, सुंदर सीढ़ियां हैं और मान सरोवर के भांति जो है ये रामचरितमानस है। और, और रामचरितमानस की जो का वर्णन किया। उसके बाद जो है कवितावली लिखी। बात बात में रामचरितमानस में जो बातें छूट गई उसको कवितावली में दिया। कवितावली में भी सात कांड है, कवितावली में भी सात कांड है। और उसके बाद दोहावली लिखी उन्होंने, दोहावली, ठीक है। उसके बाद गीतावली लिखी, जिससे कि गीत सर ने आपको सुनाया, बहुत बढ़िया सस्वर आपने आपने उनका गीत मर्म परसी जी। कवितावली, दोहावली,
और विनय पत्रिका।
अभिनय पत्रिका, विनय पत्रिका और दूसरा और बहुत है। हनुमान बाहुक है, बरबै रामायण है, रामलला नहचू है जी, बरबै रामायण, रामलला नहचू, पार्वती मंगल, जानकी मंगल। इस प्रकार से बच्चों ये अनेक ग्रंथों की रचना बाबा तुलसी ने की। ब, बता दिया बेटा, रामचरितमानस बता दिया। तो इस प्रकार से तुलसी ने जो रचना की, उस रचना पर हम जो है आ, आ, आज भी उस रचना का पाठ बड़े मनोयोग से 24 घंटे में उसका पारायण किया जाता है। नवाहन पारायण भी करते हैं, मास पारायण भी करते हैं और 24 घंटे में अखंड रामचरित मानस का पाठ हर एक व्यक्ति, एक हल जोतने वाला किसान, किसान की जिभिया पर भी रामचरितमानस की पंक्तियां हैं। हाँ, सकल सकल पदार्थ यही जग माही, कर्महीन नर पावत नाही। इस प्रकार से जो है रामचरितमानस की पंक्तियां बच्चा बच्चा, बच्चे बच्चे की जिह्वा पर है और एक अनपढ़ व्यक्ति भी इसको गाता है, पढ़ता है बड़े मनोयोग से। तो ऐसे इस प्रकार से आपके यहाँ जो बेटे रामचरितमानस का एक अवतरण लगा हुआ है, भरत राम का प्रेम, भरत राम का प्रेम और गीतावली से आ, दो तीन पद लगे हुए हैं, दो तीन पद लगे हुए, निरखत जननी बान धरोहिया, और दूसरा है राघव जू एक बार आ जाओ। तो इस प्रकार से राम तुलसी तुलसीदास जी का जीवन परिचय सर ने भी बताया और मैंने भी थोड़ा जो कुछ भी छूटा फूटा था, अवशेष बातें थे, बची खुची बातें थी, मैंने आपको बता दी। और इस इस प्रकार से हनुमान, जब हनुमान ए तुलसी को बाहों का रोग हो गया था, पूरी बाहों में जो फोड़े ही फोड़े हो गए थे, तो हनुमान बाहुक लिखा इन्होंने, छोटी सी पुस्तक लिखी हनुमान बाहुक। हनुमान बेटा रामचरितमानस का आप सुंदरकांड का पाठ करिए, कोई भी हर एक मनोवांछित फल आपको मिलेगा। और आप जो है इस बात को लिख करके ले लीजिएगा, हनुमान जी आपकी रक्षा करते हैं, हनुमान जी सब कुछ करेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूँ। बहुत बहुत साधुवाद, धन्यवाद बेटा। बेटा बंद करिए।